आल राइट तो ये है लावा की तरफ से रिसेंटली लॉंच किया गया लावा O2 जो की लॉंच किया गया है 8GB प्लस 8GB प्लस 128GB वाले वैरियंट में प्राइज रखा गया है इसका 8,499 रुपीज लेकिन लॉंच आफ़र में ये स्मार्टफोन आपको मिलेगा मात्र 7,999 इसी फोन के बारे में कि क्या ये स्मार्टफोन आपको अक्च्छल में पर्चेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए क्या प्रॉस है, क्या कौन से, क्या चाहिया है, क्या खराबिया है, सारी चाहिए डिसकेस करेंगे बस रिक्वेस्ट आप से इतनी है कि end of the video अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर से कर देना चैनल पर अगर आप नए है, चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ऐसे ही कॉंटेंट में अगर आपका इंट्रेस्ट है, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना स्टार्ट करते हैं रिव्यू को सबसे पहले बॉक्स कॉंटेंट की बात कर ले तो तो बॉक्स में आपको तकरीबन सारी चीज़े देखने के लिए मिलती है बाहर से आपको कुछ भी चीज पर्चेस नहीं करनी पड़ीगी accept the screen protector क्योंकि यहांपर आपको pre-applied screen protector नहीं दिया गया है तो screen protector आपको बाहर से पर्चेस करना पड़ेगा बागी सारी चीज़ आपको box में मिली जाती है बात करेंगे phone के build quality and design की तो भाईस आप 10 on 10 build quality and design है यहाँपर आपको भाईस बिलता है full glass build दिया गया है glass back है glass front है anti glare matte glass पीछे की तरफ मिलता है matte finish है तो fingerprint के निशान आते हैं लेकिन visible नहीं रहते हैं जो camera island है वो glossy finish के साथ में आता है जहां पर fingerprint के निशान दिखते है भाई लेकिन दिखने में smartphone बहुत अच्छा है flat frames के साथ में phone दिया गया है in hand feel भी phone का काफी अच्छा है weight balance भी काफी अच्छा है बहुत ज़्यादा motor नहीं है बहुत ज़्यादा heavy weight भी नहीं है in hand feel phone का काफी अच्छा है so build quality price segment के इसाब से the best आपको मिलती है design की भी अगर बात करें भाई से आप good looking smartphone है हमारे पास में purple color है इसके अलावा आपको green color मिलता है gold color मिलता है और यह जो color से दिखने में काफी अच्छा है overall phone जो है back panel से काफी good looking है front में भी आपको center punch hole वाला display यहाँ पर आपको मिलता है हाँ bezels आपको ठीक ठाक मिलता है chin भी आपको ठीक ठाक size की मिलती है लेकिन price segment की सबसे build and design इस phone का बहुत अगड़ा भाई build and design में lava ने बहुत solid काम किया है 10 में से 10 marks इसको जाते है भाई साब build and design के मामले में solid smartphone है बात करेंगे display के बारे में तो 6.5 inches का यहाँ पर आपको display दिए गया है जहाँ पर आपको HD plus resolution मिलता है IPS LCD panel दिया गया है 90 Hz के refresh rate के साथ में सबसे पहले content watching के experience की बात करें colors यहाँ पर आपको अच्छे मिलते हैं viewing angles काफी अच्छे दिये गए है 720 pixels वाला display है तो details आपको उतनी ज़्यादा नहीं मिलती है लेकिन price point के हिसाबचे content watching का experience आपका बढ़या रहता है dynamic range display की अच्छी है widevine L3 का certification है तो Amazon, Netflix पर आप 540 pixels में content देख सकते हैं लेकिन YouTube पर आपको 1080 pixels की streaming का support मिलता है और content watching का overall experience काफी बढ़या रहता है तो वहाँ शिकायत नहीं है brightness की अगर बात करेंगे तकरीबन 500 nits तक इस phone की brightness जाती है indoor visibility बहुत अच्छी है direct sunlight में भी जो display है properly visible रहता है ज्यादा आपको आखे गड़ानी नहीं पड़ती है तो brightness भी बढ़या आपको मिल जाती है and 90Hz के refresh rate दिया गया है जो कि आपको काफी smooth feel भी कराता है तो महाँ भी कोई दिक्कत नहीं है कोई jitters नहीं आते हैं overall smooth display है मेरे हिसाब से display quality price segment को देखते हुए अच्छी है content watching का experience अच्छा है brightness अच्छी है smoothness आपको मिल जाती है तो display quality बढ़या दी गई है बात करेंगे performance के बारे में तो इस phone के अंदर दिया गया है Uni associ की तरफ से आने वाला Tiger T616 processor यह जो processor है 12 nanometer पर बना हुआ processor है heating का issue हलका फुलका यहापर मुझे देखने के लिए मिला overheating नहीं है थोड़ा सा phone गरम होता है जब मैंने इसमें back to back test run किये थे तो जो phone है थोड़ा सा गरम हुआ था हाला कि अब गर्मी का मौसम भी चालू हो गया है थोड़ा सा heating आईशो आपको देखने के लिए मिल सकता है लेकिन overheating मुझे देखने के लिए नहीं मिली CPU throttle test भी मैंने इसके अंदर back to back तीन बार रन करके देखा था एंड approximately 80 to 85% की performance पर throttle करता है which is not bad thermal management ठीक ठाक यहापर आपको मिल जाता है Antudu भी मैंने back to back तीन बार रन किया था जहापर 294,000 के आसपस scores निकल के आते हैं जो की बहुत अच्छे है price segment के साब से 8000 का phone 294,000 के आसपस Antudu score देता है भाई performance आपको अच्छी मिलेगी geekbench के भी scores यहापर आप देख सकते हैं काफी promising scores निकल के आते हैं तो benchmark पर यह phone बड़िया perform करता है लेकिन practical life की अगर बात करें तो normal day to day life में तो कोई दिक्कत नहीं भाई साब यह जो phone है कहीं भी नहीं अटकता है चाहे आपको social media scroll करना हो चाहे आपको calls करने हो चाहे आप कुछ भी करें भाई यह जो phone है कहीं भी अटकता नहीं है बड़िया तरीके से काम करता है साथी साथ यहाँ पर आपको 8GB की LPDDR4X RAM दी गई है RAM management बहुत अच्छा है maximum application जो है वो RAM में बनी रहती है RAM management काफी aggressive यहाँ पर आपको मिलता है साथी साथ UFS 2.2 वाला storage दिया गया है तो read-write की speed भी आपको अच्छी मिल जाती है and app opening and closing का time भी काफी fast है साथी साथ animations वगेरा भी बड़िया काम करते है तो overall performance की बात करें performance यहाँ पर आपको बहुत अच्छी मिलती है price segment के इसाब से day-to-day की performance में आपको शिकायत नहीं आती है gaming की अगर बात करें तो gaming का experience भी यहाँ पर आपको ठीक टाक मिल जाता है BDMI मैंने इसके साथ में खेल करके देखा आदे गंटे तक खेलाता है जहां तक कोई दिक्कत नहीं आयती उसके बाद मैं हलके full के frame drops देखने के लिए मिलने लगते है लेकिन price segment के हिसाब से giving भी यह जो phone है अच्छी करा देता है तो overall performance की बात करें भाइसा performance wise भी यह जो smartphone है काफी सही है performance में भी आपको शिकायत नहीं देगा बात करेंगे cameras की बारे में तो 2 cameras का setup पीछे की तरफ दिया गया है 50 megapixels का primary camera है साथी में एक AI lens दिया गया है selfie camera की अगर बात करें तो front में आपको 8 megapixels का selfie camera मिलता है rare camera output की अगर बात करें normal daylight में rare camera output बढ़िया निकल के आते हैं colors आपको अच्छे मिल जाते हैं details भी images में आपको बढ़िया मिल जाती है skin tones जो है वो आपको बहुत ज़्यादा natural नहीं मिलते हैं थोड़े से artificial लगते हैं लेकिन overall जो image की quality है वो आपको अच्छे मिलती है dynamic range भी यहापर आपको ठीक ठाक मिल जाती है and light control भी ठीक ठाक तरीके से काम कर जाता है हाँ बहुत ज़्यादा harsh light अगर होती है तो कभी-कभी यहापर light control में दिक्कत आती है otherwise light control भी इस phone का बढ़िया है तो rare camera output normal daylight में बढ़िया निकल के आते हैं portrait mode की भी अगर बात करें portrait mode बहुत अच्छे तरीके से काम करता है age detection ठीक ठाक आपको मिलता है बात करेंगे selfie camera के बारे में तो selfie camera ने थोड़ा सा मुझे disappoint किया भाई क्योंकि यहाँ पर जो images निकल के आती है काफी inconsistent मुझे लगी भाई क्योंकि कभी तो screen tones बहुत अच्छे निकल के आते हैं कभी oversaturated हो जाते हैं कभी warm tone पर चले जाते हैं तो थोड़ी से white balance की दिक्कत यहाँ पर आपको देखने को मिलती है and details आपको selfies में ठीक ठाक देखने को मिलती है अच्छी lighting condition रहेंगी तो अच्छी details रहेंगी थोड़ी भी low light condition रहती है तो details आपको उतनी ज़्यादा नहीं मिलती है तो selfie camera मेरे इसाब से ठीक ठाक परफॉर्म करता है बात करेंगे video recording की तो rare camera से आप 1080p 30fps कर सकते है and selfie camera से maximum 720 pixels की recording का आपको support मिलता है and video samples आपने देखी लिए भाई साब video quality आपको ठीक ठाक मिलती है overall अगर camera setup की बात करें price segment की हिसाब से camera setup ठीक ठाक है average camera है बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है बहुत ज़्यादा खरब नहीं है camera से आपको बहुत ज़्यादा disappointment नहीं होगी बात करेंगे battery की बारे में 5,000 image की battery आपर दी गई है 18 watt की charging को phone support करता है 18 watt का charger आपको box के अंदर दिया गया है इस phone को 0 से लेके 100% तक full charge होने में लगते हैं तकरीबन 2 घंटे 10 मिनट के असपास तो time काफी ज़्यादा लगता है लेकिन backup आपको अच्छा मिलता है क्योंकि HD plus का display यहाँ पर दिया गया है तो थोड़ा सा energy consumption कम रहता है भाई तो मेरे हिसाब से एक दिन सवा दिन का backup सवा दिन तक का backup यह जो phone है आपको आराम से निकाल करके दे देता है साड़े छे साथ गंटे का screen on time आप आराम से निकाल सकते है तो battery module भी सही है भाई battery module में भी शिकायत नहीं है बात करेंगे sensors के बारे में तो side mounted fingerprint scanner दिया गया है जो कि fast enough है face unlock आपको मिलता है जो भी ठीक ठाक तरीके से काम कर जाता है तो वहाँ भी दिक्कत नहीं है बाकी sensors के अगर बात करेंगे तो limited sensors यहाँ पर आपको मिलते है gyroscope यहाँ पर नहीं दिया गया है तो अगर आप एक gyro player है तो यह phone आपके काम का नहीं है limited sensors के साथ में आता है ठीक ठाक तरीके से काम करते है बात करेंगे speakers के बारे में तो single speaker यहाँ पर आपको मिलते है bottom firing speaker दिये गए है लेकिन single speaker होने के बाउजूद loudness यहाँ पर आपको काफी बढ़िया मिलती है and surprisingly details भी यहाँ पर आपको अच्छी कासी मिल जाती है तो speaker output मुझे इस phone का बढ़िया लगा overall जो multimedia experience है price point की साबसे आपको बढ़िया मिल जाता है तो वहाँ आपको शिकायत नहीं आती है software के अगर बात करेंगे यह जो smartphone है out of the box android 13 पर दिया गया है लेकिन android 14 का guaranteed update यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा software के अगर बात करें कोई भी bloatwares नहीं है कोई ads नहीं आते हैं कोई UI lags आपको नहीं मिलते हैं smooth experience है भाई साब software बड़िया तरीके से काम करता है animations वगेरा सारे साही है तो वहाँ भी आपको शिकायत नहीं आती है साथी साथ आपको features मिल जाते है app log मिलता है dual app से यहाँ पर आपको मिल जाता है साथी साथ anonymous call recording का भी यहाँ पर support दिया गया है यह काफी अच्छी बात है तो overall software wise अच्छा है phone android 14 पर होता तो ज्यादा अच्छा रहता लेकिन update के बाद में android 14 तो definitely आपको देखने को मिली जाएगा तो software wise decent smartphone है बात करेंगे call quality की तो dual mic से यहाँ पर आपको मिलते है secondary noise cancellation mic भी दिया गया है और calls की quality बढ़िया है भाई आप आराम से बात कर सकते हैं कोई भी शिकायत नहीं आती है call drops भी नहीं रहते है noise भी बहुत जादा नहीं जाती है तो call wise भी बढ़िया है smartphone है तो मेरे हिसाब से अगर दिखा जाए 7,999 रुपे के price point पर क्या ही smartphone आपको purchase करना चाहिए तो कुछ अच्छा ही है इस phone के अंदर आपको मिलती है जैसी कि इसका build quality and design outstanding आपको मिलता है display price segment के इसाब से बढ़िया दिया गया है performance आपको बहुत अच्छी मिलती है camera's ठीक ठाक आपको मिलते है battery module भी price segment के साब से बढ़िया ही आपको मिल जाता है कुछ कमी होगी अगर बात करें तो यहाँ पर जो sensors दिये गया है वो आपको कम मिलते है जो biometric से वो भी बहुत ज़ादा fast काम नहीं करते है साथी साथ android version आपको android 13 मिलता है तो यह कुछ कमिया इस phone के अंदर मुझे लगी लेकिन overall अगर देखा जाए 8000 के price point पर performance wise अगर आपको देखना है तो यह जो smartphone है definitely purchase किया जा सकता है अपनी purchase को आप regret तो definitely नहीं करेंगे लेकिन आप में को comment करके बताना भाई आपकी क्या विचार है इस phone के बारे में कैसा लगा आपको यह smartphone कैसा लगा हमारा review क्या यह smartphone आप purchase करना पसंद करेंगे comment करके अपनी राए जरूर से बता देना वीडियो कर अच्छा लगा है तो please वीडियो को like जरूर से कर देना आपने दोस्तों के साथ share कर देना चैनल को अगर आपने भी तक सब्सक्राइब नहीं किया गाईस तो please make sure कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें bell notification icon को प्रेस करें all वाला option जरूर से select करें ताकि हमारे future वीडियो को notification पहुंचें आपको तुरंट से this is Yash signing off बाई देखू से करें दो से सब्सक्राइब करें